हाई फ्रेंड्स मैं हूँ नलीनी मलकानी नलीनी के रेसोई में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं एक फ्यूजन रेसिपी बनाने जा रही हूँ जिसका नाम है चिकन लॉलिपॉप सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन धबाना ना बुने ताकि आपको हर नई रेसिपी का मैसेज तुरंट मिल जाए चलिए तो देखते हैं चिकन लॉलिपॉप बनाने के लिए हमें किन-किन चीजों की आपशक्ता होगी चिकन लॉलिपॉप बनाने के लिए मैंने लिया है रेडिवेट चिकन लॉलिपॉप जो बजार में आसानी से मिल जाते हैं तीन बड़े चमच पॉन चार्ट, देड़ बड़ा चमच मैदा, एक अंडा, गार्निशिंग के लिए स्रिंग अनियन, दो छोटे चमच डार्क सोया सॉस, दो छोटे चमच लसन अद्रक का पेस, दो छोटे चमच कश्मिरी लाल मिट पाउडर, एक छोटा चमच काली मिरी नमक स्वात के अनुसार, पानी और तेल, चिकन लॉली पॉप बनाने के लिए सबसे पहले चिकन लॉली पॉप के पीसिस को मैरिनेट कर लेते हैं, उसके लिए मैं लेती हूँ, देड़ चमच, लसन अद्रक का पेस्ट, नमक स्वात के अनुसार, कश्मिरी लाल मिट सोया सॉस, दो चमच, इन सब को अच्छी तरह मिलाकर और मैरिनेट होने के लिए रखेंगे, सारे मसाले अच्छी तरह सब पीसिस पर कोट होने चाहिए, अब इसको कम से कम आदा घंटा डग कर रख जेते हैं, चिकन लॉली पॉप के पीसिस अच्छी तरह मैरिनेट हो गए लसन अद्दक का पेस्ट, अब इसमें एक अंड़ा, अब इसमें थोड़ा पानी मिला देते हैं, बैटर की स्मूथ पेस्ट बन गई है, अब चिकन लॉली पॉप को इसमें डाल के और फ्राय कर देंगे, चिकन लॉली पॉप को तब तक पकाना है, जब तक ये बोल्डन ब्राउन हो गए है, अब हम इने निकाल लेते हैं, वर्ल फेमर्स चिकन लॉली पॉप सर्फ करने के लिए बिल्कुल तयार है, सर्मिर कंटाउस थिstar है, visibility नइक चिकन लॉले मुझाती लॉलिओं मैं आप को मेरेसिपी पसंद आई होगी और मैं आशा करती हूँ, मछ सब्सक्राइब करांगे, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हूँ तो प्लीज शेर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें जल्द ही नई रेसिपी के साथ लोटूंगी तिल देंग, टेक वेरी गुट कियर आफ यूर फैमिली और यूरसेल्फ, स्टे हेल्दी, हैपी और फिट थैंक यू पर वाचिंग, नली नी की रसोई